नमस्कार मैं खुर्शीत खार राजो और आप देख रहें नीज टैम निशन अब वक्त हो चला अपराज जगत की कुछ बड़ी खबरों का सुल्तानपुर में दोसपुर थाना के 75 नरायन दिवेदी डिग्री कॉलेज में चचेरे भाई के स्थान पर परिक्षा दे रहे मुन्ना भाई की पोल खुली बियसी पर्थम वर्ष की परिक्षा के दारान सचल दस्ते ने पकड़ी हेरा फेरी अमेटी में जामो पुलिस ने फरजी दस्तावेच के साहरे नौगरी करने वाले आरोपी को ग्रिफतार कर जेल बेज दिया अमेटी में थाना बाजार सुकुल पुलिस ने राजेर निसाथ को एक अवेट तमंचा दो जिन्दा कार्तूज के साथ ग्रिफतार कर जेल बेज दिया अमेटी में संग्रामपुर थाना पुलिस ने भुलाई के पुर्वा गाउं का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें जमीन कबजा करने के लिए दबंगों की दबंगई दिखाई दे रही है अमेटी में सुकुल बाजार थाना के प्राचीन हनवान मंदिर में चोरों ने चान्दी का मुकुट दानपात तोड़कर नकदी और इन्वर्टर सहीद अन्य सामान चोरी करके फरार हो गए फिलाल मंदिर के पुजारी की सुचना पर पुलिस जाच में जुटी गई जौनपुर में चंदवक थाना के आईलिया गाउ में नाली खुदवाने के बिवात को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई जिसमें गरवती महिला समेत लगबग आदे दरजन लोग गंबी रूप से गायल हो गए पुलिस कारवाई करने में लापरवाई कर रही है बरेली में 20 दिन से गायब लड़की को बरामत करने के लिए खजूरिया संपत गड़ी के सादू योगी सरोजनात ने मीर गंठाने के घिराव किया उन्होंने पुलिस पर सासन सो जल से जल गायब लड़की को पता लगाने के लिए मांग की गोंडा में करनेल गंच के भुलियापूर के पास गोंडा लखनो हाईवे पर गैस सिलेंडर भरा वहान पलट गया गाली के पलटने से गैस सिलेंडर में आग लग गई और विस्फोर्ट होना सुरू हो गया जिससे अफरत तफरी मच गई और आनफानन में गोंडा लखनो हाईवे को बंद कराये गया मौगे पर पहुझी फायर विल गेट की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया आगरा में थाना जगदीजपुर्ट पुलिस और बदमासों के बीच मुटबड के दौरान पुलिस ने राजे सोनो और सुभास नाम के तीन आरोपियों को ग्रिफतार कर जेल बेज दिया आपको हमारी खबरे कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए इन खबरों को आप यूटूब पर देखने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सकाइब करें और फेस्बुक के जरीए हमसे जुड़े है तो पेज को लाइक करके फालो करना बिलकुल न भूले नमस्क रहत सेवा संस्थान, सर्व मानव अधिकार, मानवता के लिए पढ़ते कदम में आप भी अपना सहयोग करें सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल निउस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकॉन जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें